LIC का धन वृद्धि प्लान क्या है? LIC का धन वृद्धि प्लान एक non linked, non participation, individual saving single premium life insurance plan है। ये प्लान दो ऑप्शंस में मिलता है। पहले ऑप्शन में पॉलिसी धारक के असमय चले जाने पर बीमा राशि का एक दशमलव दो पाँच गुना और दूसरे विकल्प में दस गुना तक पैसा मिलता है। ये पॉलिसी तीन टर्म दस साल, पंद्रह साल और अठारह साल में मिल सकती है। इस पॉलिसी में सिर्फ एक बार प्रीमियम जमा होता है। ये पॉलिसी किस एज ग्रुप के लोग ले सकते हैं? ऑप्शन एक में यानी एक दशमलव दो पाँच गुना वाले ऑप्शन में अठारह साल टर्म के लिए एज नाइन्टी दिन से साठ साल तक होनी चाहिए। पंद्रह साल टर्म के लिए एज थ्री साल से साठ साल तक होनी चाहिए। दस साल टर्म के लिए एज एट साल से साठ साल तक होनी चाहिए। ऑप्शन दो यानी दस गुना वाले ऑप्शन में अठारह साल टर्म के लिए एज नाइन्टी दिन से बत्तीस साल तक होनी चाहिए। पंद्रह साल टर्म के लिए एज थ्री साल से पैंतीस साल तक होनी चाहिए। दस साल टर्म के लिए एज एट साल से चालीस साल तक होनी चाहिए। इस पॉलिसी में मिनिमम सम अश्योर्ड 125,000 है। मैक्सिमम सम अश्योर्ड की कोई लिमिट नहीं है। इस पॉलिसी को 23 जून से 30 सितंबर तक ही लिया जा सकता है, लिहाजा अगर आप इसमें पैसा लगाकर फायदा लेना चाहते हैं तो जल्दी करें। आइए इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर आपकी उम्र 30 साल है और 5 लाख सम अश्योर्ड के लिए ये पॉलिसी लेते हैं और ऑप्शन एक चुनते हैं तो अगर आपने 18 साल का टर्म लिया है तो आपको चार लाख पंद्रह हज़ार एक सौ रुपये का निवेश करना है। मैच्योरिटी पर आपको ग्यारह लाख तीस हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर आपने पंद्रह साल का टर्म लिया है तो आपको चार लाख अड़तालीस हज़ार तीन सौ सत्तावन रुपये का निवेश करना है। मैच्योरिटी पर आपको दस लाख पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर आपने दस साल का टर्म लिया है तो आपको चार लाख अठासी हज़ार एक सौ बीस रुपये का निवेश करना है। मैच्योरिटी पर आपको आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे। पर सेम कंडीशन में अगर आप ऑप्शन दो चुनते हैं तो अगर आपने अठारह साल का टर्म लिया है तो आपको तीन लाख अस्सी हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपये का निवेश करना है। मैच्योरिटी पर आपको आठ लाख पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर आपने पंद्रह साल का टर्म लिया है तो आपको चार लाख दो हज़ार सात सौ सत्रह रुपये का निवेश करना है। मैच्योरिटी पर आपको सात लाख बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। अगर आपने दस साल का टर्म लिया है तो आपको चार लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये का निवेश करना है। मैच्योरिटी पर आपको छः लाख पचास हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इंश्योरेंस और फाइनेंस से रिलेटेड ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें, जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल सके। और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए अपना इंश्योरेंस वाला सर्च करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।